PAK vs BAN World Cup ODI thirty first match, Pakistan versus Bangladesh World Cup ODI match जो कि खेले जाने वाला है। गाइस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का ये थर्टी फ़र्स्ट मैच है जो कि खेला जाएगा PAK vs BAN के बीच, मतलब पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच गाइस ये वाला मैच होने वाला है। अब ये वाला मैच दोनों ही टीमों के लिए गाइज आप मान के चलिए डू एंड डाई सिचुएशन वाला मैच है। जो भी टीम ये वाला मैच हारेगी वो सीधा सीधा इस सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो जाएगी। वैसे तो गाइज अभी भी अगर आप सिनेरियो देखोगे, अगर वो ये वाला मैच जीत भी जाती है अगर दोनों टीमों में से कोई भी, तो उनको आने वाले सभी मैच विन करने होंगे। इसके अलावा उनको नेट रन रेट पर भी डिपेंड रहना पड़ेगा। तो बहुत मुश्किल है गाइज अब सेमीफाइनल में जगह बनाना, चाहे वो पाकिस्तान हो या फिर बांग्लादेश हो। अब गाइज सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि पाकिस्तान के गाइज वो कौन से प्लेयर है जो आज के मैच में आपको परफॉर्मेंस करके देंगे, क्योंकि अगर अपन लास्ट मैच की बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से अपन ने जो प्लेयर्स को पिक किया उन्होंने काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी और अपने को अच्छी रैंक लाके भी दी। बट क्या इस वाले मैच में इमाम उल हक, असद शफीक, बाबर आजम का बल्ला चलेगा? क्या बांग्लादेश की तरफ से क्या इस वाले मैच में शाकिब उल हसन एक कप्तान के लिए बेस्ट चॉइस होंगे, या फिर रिजवान या बाबर आजम में से किसी को बनाना चाहिए, या कोई ऐसा प्लेयर है जो आज के मैच में डिफरेंशियल बन के आएगा उसको कप्तान और वाइस कप्तान बनाए? और गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या दोनों टीमों की तरफ से इस वाले मैच में कोई चेंज होगा? तो क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में पाकिस्तान की रहेगी, क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में बांग्लादेश की रहने वाली है, किस तरीके का गाइज ये पिच रिपोर्ट होने वाला है, क्या इस वाले पिच पे बैट्समैनों को हेल्प मिलेगी या फिर बॉलर्स को मददगार ये पिच होगा? बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे होंगे, सभी के आंसर गाइज आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे गाइज पहली बार आए हैं या फिर आप पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करिए, क्योंकि गाइज वीडियो सभी बनाते हैं बट क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप बिल्कुल सही चैनल पे आए हो। साथ में गाइज इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे भी रहेगा, मतलब आप बिल्कुल फ्री में खेल कर भी विनिंग कर सकते हो। वो कैसे होगी वो भी गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो PAK vs BAN cricket world cup 2023 का गाइज ये है थर्टी फर्स्ट मैच जो कि खेला जाएगा गाइज India के दूसरे सबसे बड़े ग्राउंड ईडन गार्डन कोलकाता में। अब भाई ये कोलकाता की पिच किस तरीके की रहने वाली है अब अपन वो स्टडी करते हैं।
गाइस आपको बता दूं कोलकाता के इस वेन्यू पर है ना अभी तक टोटल इकतीस मैचेस हो चुके हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 19 मैच जीते, सेकंड करने वाली ने 12 और एवरेज स्कोर आप देखिए 192 का है। मतलब वैसे गाइज अगर ये एवरेज स्कोर को अगर आप एक बार हटा दो, क्योंकि बहुत पहले के मैचेस गाइज इन्होंने लिए हैं, बट अभी जिस तरीके से आजकल पावर प्ले चल रहा है और जिस तरीके से टीमें खेलती है, आप मान के चलिए 250 प्लस का स्कोर बनेगा और जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ पे मुझे लग रहा है पहले बैटिंग करेगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है कि भाई इस वाले पिच पे स्पिनर्स को मदद है या फिर फास्ट बॉलर्स को, एक ये सबसे बड़ा पॉइंट होता है। तो उसके लिए गाइज मैंने इस कोलकाता के इस वेन्यू का ईडन गार्डन का लास्ट पांच मैच का डेटा निकाला और उसमें मैंने देखा यहाँ पे गाइज टोटल 77 विकेट्स गिरे, जिसमें से फास्ट बॉलर्स को 49 मिले और स्पिनर्स को टोटल 28 विकेट मिले। मतलब इस वाले पिच पे गाइज फास्ट बॉलर्स इफेक्टिव रहते हैं और स्पिनर्स को भी थोड़ी मदद मिलती है। तो क्या इस वाले मैच में स्पिनर्स इफेक्टिव रहेंगे या फिर फास्ट बॉलर, क्योंकि पिच काफी बैलेंस लग रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है इस वाले पिच पे फास्ट बॉलर्स थोड़े ज्यादा इफेक्टिव रहेंगे। तो आज के मैच में जो बॉलर्स का सिलेक्शन आपको करना है ना, वो थोड़ा ध्यान से करना है। इसके अलावा गाइज आपको बता दूं पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच लास्ट पांच सालों में है ना ज्यादा मैच हुए नहीं है, केवल तीन ही मैच हुए, जिसमें से दो पाकिस्तान ने और एक मैच बांग्लादेश ने विन किया है। अब ये तो बात हो गई गाइस पिच रिपोर्ट की। अब यहाँ पे अपन देखेंगे प्लेइंग 11 इनमें से कौन से प्लेयर्स के रिकॉर्ड अच्छे हैं, फिर अपन उनमें से सेलेक्ट करके अपने 11 प्लेयर सेलेक्ट करेंगे। तो हर चीज गाइस मैं आपको बारीकी से बताऊंगा, बट अगर आपने अभी तक वीडियो पे लाइक नहीं किया है तो एक लाइक आप जरूर से कर देना। अब गाइस देखिए ईडन गार्डन में अभी रिसेंटली है ना इसी वर्ल्ड कप में अभी मैच खेला गया था। आप देखिए यहाँ पे 28 अक्टूबर 2023 को मैच किसके बीच हुआ था, नीदरलैंड और बांग्लादेश टीम के बीच। नीदरलैंड ने भाई पहले बैट करके दो सौ उनतीस रन पे ऑल आउट हो गई और बांग्लादेश आप देखिए 142 रन पे ऑल आउट हो गया। मतलब वो वाला मैच बांग्लादेश हार गया नीदरलैंड से। मतलब इस वाले पिच पे आप देखिए अगर अपन लास्ट मैच पे ही जाए तो कितना ज्यादा बॉलर सपोर्टिव पिच था, मतलब रन बनाना उतना आसान है नहीं गाइज। इस वाले पिच पे भी बॉलर्स को काफी हेल्प मिलती है। तो मुझे लग रहा है बांग्लादेश अभी जिस तरीके से परफॉर्मेंस दे रही है, पाकिस्तान इस वाले मैच को विन कर सकता है। तो थोड़ा अपन पाकिस्तान को फेवर करके आज के मैच के टीम बनाएंगे। उससे पहले गाइज यहाँ पे 12 जनवरी को भी मैच हुआ था, ये भी लो स्कोरिंग ही था। अगर आप देखो श्रीलंका इंडिया का, श्रीलंका 215 इंडिया 219 बना के मैच विन किया।
और एक काम गाइस जरूर कर लेना, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जहां पे मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम देता हूं टॉस के बाद। बहुत सारे यूजर्स मुझसे पूछ भी रहे थे कि भाई टॉस के बाद आप अपना final team, final team combination, कप्तान वाइस कप्तान का सटीक सिलेक्शन ये कहां पे देते हो? तो मैं आपको बता दूं, ये गाइज मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे देता हूं, जहां पे ज्वाइन करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में आपको लिंक दिखेगा Sure Expert Support के नाम से, बस उस पर क्लिक करना है, आप टेलीग्राम पे आ जाओगे, जहां पे आपको हर मैच का बिल्कुल फ्री अपडेट मिलेगा। तो आपने ज्वाइन कर रखा है, बहुत अच्छी बात है, नहीं किया तो जल्दी से जाइए डिस्क्रिप्शन और comment के लिंक से जाके Telegram channel Sure Expert Support को आप ज्वाइन कर लो। और एक गाइज आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा ऑफर लेके आया हूं मैं आज के मैच में, पाकिस्तान और बांग्लादेश के इस मैच में। यहाँ पे ऑफर है गाइज My11Circle एप्लीकेशन पे। ऑफर क्या है गाइज, ध्यान से सुन लीजिए। यहाँ पर गाइज एक मेगा कॉन्टेस्ट लगा हुआ है और टोटल गाइज वहां पे तीन चार मेगा कॉन्टेस्ट होते हैं इस वाले एप्लीकेशन पे। मेगा कॉन्टेस्ट का मतलब होता है जहां पे बड़ी ग्रैंड लीग होती है, जहां पे आपको रैंक वन पर कैश प्राइस के साथ साथ बहुत अच्छे गिफ्ट्स मिलते हैं। अब आज के मैच में ऑफर क्या है कि गाइज अगर आप कोई भी मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करते हो तो एक अगर आपने ज्वाइन की तो दूसरी ग्रैंड लीग आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी, मतलब buy one get one offer. ये गाइज आपने कपड़ों की दुकान पे ये ऑफर देखा होगा जहां पे एक पे एक फ्री मिलता है। आप सेम मान लीजिए कि अगर आप एक मेगा कॉन्टेस्ट खेलोगे तो दूसरा मेगा कॉन्टेस्ट आपको फ्री मिलेगा। तो जल्दी से जाइए गाइज My11Circle ऐप को डाउनलोड करिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और comment में सबसे टॉप पर गाइज पिन किया हुआ लिंक है, बस उस पर क्लिक करना है और आप टेली My11Circle ऐप को डाउनलोड कर जाएंगे, जहां पर आपको हर दिन नया और हर दिन गाइज बड़ा ऑफर देखने को मिलेगा। और साथ में जैसे ही आप गाइज मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे आपको पंद्रह सौ रुपए का फ्री बोनस मिलेगा और फर्स्ट डिपॉजिट पर ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश, मतलब अगर आपने हजार रुपए डिपॉजिट किया तो आपको बारह सौ मिल जाएंगे। तो जल्दी से जाइए गाइज My11Circle ऐप को डाउनलोड करें डिस्क्रिप्शन और comment के लिंक से और जाकर इस ऐप पे खेलिए। बहुत अच्छी है, बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है। बट इस ऐप पे गाइज थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले और संभल के खेले। अब क्या प्लेइंग इलेवन गाइज आज के मैच में पाकिस्तान और बांग्लादेश की रहने वाली है? अगर मैं दोनों ही टीमों की सिचुएशन की बात करूं अगर इस वर्ल्ड कप में, तो कंडीशन बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। बांग्लादेश ऑलमोस्ट बाहर हो चुका है और पाकिस्तान देखिए गाइज पहले तो तीनों मैच विन करे, उसके बाद भी गाइज मुझे पॉसिबिलिटी लग नहीं रही कि ये सेमीफाइनल में पहुंचेगा, बट फिर भी पाकिस्तान चाहेगा बचे हुए मैच को जीतकर थोड़ा प्राइड के साथ अपने घर जाए, ताकि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो खिलाड़ियों का वापस।
अब क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में बनेगी? देखिए मुझे लग रहा है आज के मैच में फखर जामन हो सकता है खेले, क्योंकि इमाम उल हक उतनी अच्छी बैटिंग कर नहीं रहे। यहाँ पे एक चेंज पॉसिबल हो सकता है, तो अब्दुल्ला शफीक के साथ या तो इमाम उल हक या फिर फखर जामन आ सकते हैं। नंबर तीन पर बाबर आजम, रिजवान ये कंफर्म खेलेंगे, इफ्तिकार अहमद, सऊद शकील, शादाब खान या फिर यू मियर। मुझे ऐसा लग रहा है आज के मैच में भी हो सकता है शादाब खान को ना भी खिलाए, क्योंकि उतना अच्छा नहीं कर रहा। और मोहम्मद नवाज तो गई जब भी लास्ट ओवर इसको मिलता है मैच को हरा के जाता है, चाहे आप विराट कोहली का वो लास्ट शॉट देखिए या फिर अभी केशव महाराज का शॉट देखिए, अफ्रीका में बॉल नवाज के पास ही थी। इसके बाद यहाँ पे शाहीन अफरीदी, मोहम्मद वसीम और हारिस रऊफ। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है यू मियर और शादाब खान ये दोनों खेल सकते हैं। हो सकता है नवाज को बाहर बैठा दिया जाए, क्योंकि उतनी अच्छी बॉलिंग भी नहीं कर रहा, ना बैटिंग से परफॉर्मेंस निकल के आ रहा है। बांग्लादेश की तरफ से देखिए लिटन दास के साथ तंजीद हसन आएंगे ओपनिंग पर, फिर एन एच हुसैन शांतो, शाकिब उल हसन, मुशफिकुर रहीम आएंगे। महमूदुल्लाह जो एकमात्र एक ऐसा बैट्समैन है जो काफी संघर्ष कर रहा है, हर मैच में रन बना रहा है टीम की तरफ से। फिर मेहदी हसन मिराज, मेहदी हसन, तस्कीन अहमद, रहमान और शोरीफुल इस्लाम। तो बांग्लादेश की अगर आप बॉलिंग को देखोगे ना तो बहुत ही अच्छी की थी लास्ट मैच में, बट अगर आप बैटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे तो उतने अच्छे बैट्समैन नहीं है जो अच्छी फॉर्म में। अब गाइस आज के मैच में भाई, आज के मैच के लिए जो बेस्ट 11 मैंने आप लोगों के लिए सेलेक्ट किए हैं, एक एक प्लेयर्स के बारे में बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा, ध्यान से वीडियो देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है। और गाइस लाइक जरूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अब गाइस सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश के इस मैच में भाई विकेट कीपर सेक्शन में कौन सा प्लेयर है जिसको अपन पिक करके चले। अगर मैं पाकिस्तान की तरफ से बात करूं तो रिजवान आएंगे जो कि नंबर चार पोजीशन पे खेलने वाला है। अगर इसका एवरेज आप देखोगे बांग्लादेश के अगेंस्ट लगभग 49 का है, तो मेरे हिसाब से गाइज एवरेज बहुत अच्छा है। चार मैच खेले, एक सौ सैंतालीस रन बनाए 49 के एवरेज से। लास्ट तीन मैचों में अगर आप देखोगे इकतीस आठ फोर्टी सिक्स। तो रिजवान गाइज इनका एक ऐसा बैट्समैन है जो लगभग हर मैच में रन बना रहा है और मुझे लग रहा है इस वाले मैच में भी ये रन बना के दे देगा। बांग्लादेश की तरफ से रहीम की बात करूं जो कि मिडिल ऑर्डर में खेलेगा, पीएके के अगेंस्ट एवरेज आप देखिए उनतालीस का है, लास्ट दो मैचों से थोड़े रन बने नहीं है। और लिटन दास जो कि ओपन करेगा, इसका रिकॉर्ड है ना पाकिस्तान के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है। तीन मैच खेले इसने पीएके के अगेंस्ट और केवल चौवन रन बनाए अठारह के एवरेज से। और पाकिस्तान की जो बॉलिंग लाइनअप है उसमें शाहीन शाह अफरीदी है, हारिस रऊफ है, तो मुझे नहीं लगता उतना अच्छा ये इफेक्टिव रहेगा, क्योंकि कोलकाता के पिच पे स्टार्टिंग में पेसर्स को अच्छी हेल्प मिल सकती है, तो वहां पे दिक्कतें हो सकती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है आज के मैच के लिए आपको पाकिस्तान की तरफ से रिजवान ही एकमात्र चॉइस लग रहा है जो बेस्ट है विकेट कीपर सेक्शन में, जिसके साथ आप <clears throat> जा सकते हैं।
यहाँ पे गाइस बात करें पाकिस्तान की बैटिंग सेक्शन की, कि पाकिस्तान की तरफ से इस वाले मैच में बैटिंग सेक्शन में अपन किसको लेके चले। सबसे पहला नाम आता है भाई बाबर आजम का, नंबर तीन पे खेलेगा। हर मैच में गाइस ये रन बना रहा है, टीम का कप्तान है। लास्ट मैच में भी आप देखिए 50 बना के गया, उससे पहले 74, और बांग्लादेश के अगेंस्ट पे अगर आप एवरेज देखोगे तो अड़तीस का है। तो मतलब हर मैच में लगभग रन निकल रहे हैं, एक अच्छा बैट्समैन है। अब्दुल्ला शफीक की भी बात करूं, लास्ट मैच को आप छोड़ दीजिए, ओपन करेगा बट अच्छी बैटिंग कर रहा है। उससे पहले दो मैचों में दो हाफ सेंचुरी है, 58 और 64। बट अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि क्या इमाम उल हक को आज के मैच में अपन अपनी टीम में रखें। अब कई भाई नहीं रख रहे थे, बट जो भाई मेरा वीडियो देखेगा वो जरूर रखेगा। रीजन क्या है, बांग्लादेश के अगेंस्ट इसने तीन मैच खेले, दो सौ इकसठ रन बनाए 87 के एवरेज से। तो लास्ट दो मैचों से जो रन नहीं निकल रहे थे वो मुझे लग रहा है आज के मैच में निकल सकते हैं। इमाम उल हक आज के मैच में एक बढ़िया पिक बनने वाला है, डिफरेंशियल पिक है, रख सकते हो। और सऊद शकील की बात करें, लास्ट तीन मैचों में बावन, पच्चीस, तीस। तो गाइज आज के मैच में आपको पाकिस्तान के ऊपर के चार बैट्समैन रखने पड़ेंगे। कौन कौन से है ध्यान से देख लो। देखिए बाबर आजम को तो आपको रखना ही पड़ेगा, हर मैच में रन बना रहा है। अब्दुल्ला शफीक की भी बात करूं, लास्ट मैच को छोड़ दीजिए, बाकी फॉर्म अच्छी लग रही है। इमाम उल हक मुझे लग रहा है बांग्लादेश के अगेंस्ट अच्छा करता है, आप देखिए रिकॉर्ड। और रिजवान, ये मुझे ऐसा लग रहा है चार प्लेयर आपको रखने पड़ेंगे। अब बाकी के सात प्लेयर जो बचेंगे ना वो कौन होंगे वो अभी मैं बता दूंगा, बट ये चार प्लेयर इंपॉर्टेंट है, टीम में रख लेना पीए के साइड से। यहां पे गाइस मैं बात करूं बांग्लादेश की बैटिंग सेक्शन की। अब बांग्लादेश की बैटिंग सेक्शन में गाइस अगर आप देखोगे ना, कोई भी प्लेयर ऐसा नहीं है जो कह सकते हैं कि अभी फॉर्म वाला प्लेयर है इसको रख लो। शैंटो की बात करूं, लास्ट चार मैचों में आप देखिए क्या परफॉर्मेंस आई है, नौ जीरो आठ सात, मतलब बिल्कुल बैटिंग भूल गया। वार्म अप मैचेस में अच्छा किया था, उससे पहले अच्छा किया था, बट अभी रिसेंटली फॉर्म बिल्कुल अच्छी नहीं है। महमूदुल्लाह एकमात्र ऐसा बैट्समैन है इनकी टीम में जो हर मैच में लगभग रन बना रहा है, लड़ रहा है टीम के लिए। 111 बना के गया है, उससे पहले 46, उससे पहले 20, 21 का एवरेज है, बढ़िया बैटिंग करता है। तंजीद हसन ओपन करेगा गाइज, इस प्लेयर को शुरुआत जरूर मिल जाती है, बट ये 20 25 20 पे बहुत मुश्किल बता दिए। जनरली आप देखिए ओडीआई में एवरेज इसका 13 का है, मतलब 13 से 20 रन के आसपास ये बनाता है। अब देखिए वैसे मैं एक चीज बता दूं, क्रिकेट है इसका नाम, यहाँ पे कभी भी कुछ भी हो सकता है, बट अपन तो गाइस देखिए डेटा के बेस पर ही चल सकते हैं। अब होने वाला क्या है ये कोई नहीं बता सकता, इसलिए यहाँ पे स्किल के साथ थोड़ा लक फैक्टर तो रहता ही रहता है, ये आपको भी पता है। तो यहाँ पे गाइस किसको रखे, देखिए अभी के हिसाब से अगर मैं रिसेंटली इस क्रिकेट वर्ल्ड कप के बेस पर आपको सजेस्ट करूं तो मैं बोलूंगा महमूदुल्लाह ही बेटर चॉइस है, बाकी ये दोनों उतने बेटर नहीं है। थोड़ा पाकिस्तान को ही फेवर करके ही टीम बनाना, क्योंकि वो मुझे लग रहा है आज के मैच में अच्छा कर सकता है, क्योंकि लास्ट मैच में भी अच्छा फाइट किया था अफ्रीका के साथ, वो तो गए लास्ट केशव महाराज आके मैच को जिता गए।
यहाँ पे गाइस बात करें पाकिस्तान के ऑलराउंडर सेक्शन में, पाकिस्तान की तरफ से इस वाले मैच में ऑलराउंडर में किसको पिक करें। यहाँ पे नाम है देखिए नवाज। नवाज देखिए कुछ भी खास नहीं कर रहा, आप देखिए ना तो बैटिंग से आ रहे, बॉलिंग से तो विकेट ही नहीं मिल रहे लगभग लगभग, बहुत एक्सपेंसिव भी रहता है। इफ्तिकार की मैं बात करूं लास्ट मैच में 21, उससे पहले 40, उससे पहले 26, तो ये थोड़ा गाइस अच्छी बैटिंग करता है, थोड़ा एग्रेसिवली करता है, मुझे लग रहा है आज के मैच में रन बना के दे सकता है। और शादाब खान की बात करें, ये बैटिंग से तो बॉलिंग से तो नहीं, बट गाइस अगर आप बैटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे तो रन बना के दे रहा है, 43 रन 40 रन। और मुझे लग रहा है इस वाले पिच पे स्पिनर्स को भी थोड़ी मदद मिल सकती है एक्स्ट्रा, तो शादाब खान एक बढ़िया पिक हो सकते हैं क्योंकि आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से पॉइंट दे सकता है। तो आज के मैच के लिए यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में शादाब खान को भी एड ऑन कर दीजिए, एक बढ़िया प्लेयर है, डेफिनेटली रख लेना। अभी तक गाइस अपन ने बांग्लादेश का कोई भी प्लेयर पिक नहीं किया, केवल पाकिस्तान के ही करे, बट अब अब बांग्लादेश के ऑलराउंडर सेक्शन पे आ गए हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है बांग्लादेश साइड से। इनके मैक्सिमम प्लेयर्स यहीं से ही सेलेक्ट होंगे। पहला नाम है मेहदी हसन मिराज, बैटिंग करता है, बॉलिंग करता है, फील्डिंग करता है, तीनों डिपार्टमेंट में आपको पॉइंट देगा। पीएके के अगेंस्ट 3 मैच 4 विकेट, हर मैच में आप देखिए इसने पॉइंट दिए, 35 रन, 11 रन, 1 विकेट, 3 रन, 2 विकेट, तो डेफिनेटली पिक करने वाला प्लेयर है। मेहदी हसन की बात करूं, लास्ट 3 मैचों में 17 रन, 2 विकेट, 14 रन, 4 विकेट, और वेन्यू रिकॉर्ड भी अच्छा है, तो मेहदी हसन मिराज और मेहदी हसन दोनों को रख लेना, दोनों इंपॉर्टेंट बनेंगे। और शाकिबुल हसन तो आपको पता ही है वर्ल्ड का सबसे बेस्ट प्लेयर है, हर मैच में विकेट ले रहा है, बट जिस तरीके की ये फॉर्म में रहता है, जिस तरीके का परफॉर्मेंस देता है, वो शायद इस वर्ल्ड कप में नहीं निकल के आया। बाकी पीएके के अगेंस्ट में रिकॉर्ड अच्छा है और हर मैच में विकेट है। तो गाइज यहाँ पे अपन 5 प्लेयर ऑलरेडी पाकिस्तान के सिलेक्ट करके आए थे, 3 ये ऑलराउंडर अपने पास सेलेक्ट हो गए, लगभग 8 प्लेयर तो अपन ले चुके हैं, बाकी के बचेंगे 3 प्लेयर, वो किसको लेना है वो बताऊंगा। इनमें से कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है वो भी अभी बताऊंगा, और फ्री गिव अवे भी आने वाला है। तो गाइस लाइक कर दिया करो, वीडियो को शेयर कर दिया करो, अच्छा लगता है भाई करोगे तो आपसे रिक्वेस्ट है। यहाँ पे गाइस बात करें पाकिस्तान की बॉलिंग सिलेक्शन के, अब कोलकाता के पीछे पेसर्स को मदद मिलती हुई दिख रही है, तो शाहीन शाह अफरीदी मस्ट पिक रहेंगे, अच्छी बॉलिंग करा रहा है, हर मैच में विकेट लेता है, लास्ट 3 मैचों में अब तक 9 विकेट ले जा चुका है। और आप देखिए बांग्लादेश के अगेंस्ट 3 मैच इसने खेले, 9 विकेट निकाले, और बांग्लादेश के अभी बैट्समैन वैसे भी फॉर्म में नहीं लग रहे, तो शाहीन शाह अफरीदी इंपॉर्टेंट पिक होंगे। उस्मान मियर की बात करूं, अच्छी बॉलिंग कराई थी लास्ट मैच में भी, 2 विकेट मिले। हारिस राउफ पांच विकेट लास्ट तीन मैचों में। और आप देखिए यहाँ पे रिकॉर्ड, एक मैच चार विकेट बांग्लादेश के अगेंस्ट, और मोहम्मद वसीम लास्ट तीन मैचों में चार विकेट। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है ये तीनों प्लेयर अगर आप रखना चाहो तो रख सकते हो पाकिस्तान साइड से, मोहम्मद वसीम, हारिस रऊफ और शहनशाह अफरीदी। बट फिर भी गाइस मैं यहाँ से आपको दो ही प्लेयर सजेस्ट करूंगा। एक प्लेयर आप बांग्लादेश की बॉलिंग सिलेक्शन से भी लेना जो बेस्ट बॉलर हो सकता है आज के मैच के लिए डेफिनेटली। उसका नाम गाइस यहाँ पे है शोरीफुल इस्लाम। शोरीफुल इस्लाम गाइस बांग्लादेश का फास्ट बॉलर है, बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है। लास्ट दो मैचों में तीन विकेट है। और एक तस्कीन अहमद भी गाइस एक बेटर चॉइस है क्योंकि लास्ट मैच में भी दो विकेट लिए, एक बढ़िया पिक है। मुस्तफिजुर रहमान मुझे उतना इंप्रेसिव नहीं लगता, बट आप देखिए इसका रिकॉर्ड थोड़ा PAK के अगेंस्ट अच्छा है, दो मैच खेले नौ विकेट और इसके चार मैच खेले चार विकेट। तो यहाँ पे गाइस थोड़ा सा कंफ्यूजन है, अभी मैंने अपनी फाइनल टीम में किसको लिया है अभी आपको बता दूंगा, एक आप थोड़ी देर का वेट करिए। ये गाइस थोड़ी प्लेयर बैटल है, कुछ प्लेयर है जो कहीं ना कहीं फर्स्ट है। अगर आप रिजवान की बात करोगे, शाकिब उल हसन के अगेंस्ट पे थोड़ा स्ट्रगल करता है, इसके बेस पे आप रिजवान को ड्रॉप कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग की टीम से। शाकिब के अगेंस्ट 49 बॉलें इसने खेली है, दो बार आउट हो चुका है शाकिब के अगेंस्ट में। बाबर आजम एक एक बार आउट हुआ है। इमाम उल हक की भी बात करूं तो एक एक बार आउट है, एक एक बार गाइज इतना ज्यादा मैटर करता नहीं है, पर दो बार आउट हो रहा है तो कहीं ना कहीं स्ट्रगल है। इसके अलावा यहाँ पे सब एक बार आउट है। लिट्टन दास आप देखिए शहनशाह अफरीदी के अगेंस्ट पे दो बार आउट हो चुका है, चौदह बॉलों पे छह रन और दो बार आउट। इसलिए गाइज मैं लिट्टन दास को पिक करने के मूड में नहीं हूं क्योंकि थोड़ा सा रिकॉर्ड इसका खराब है अफरीदी के अगेंस्ट। बाकी सब एक एक बार यहाँ पे आउट है। पाकिस्तान के आज के मैच में कोई चेंज करेगा, देखिए करना तो चाहिए। मुझे लग रहा है मोहम्मद नवाज की जगह अग्गा सलमान खेल सकते हैं। फखर जामन का तो रिकॉर्ड वैसे भी अच्छा नहीं है और जमान खान है, हसन अली भी इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। बांग्लादेश की तरफ से देखिए टी हृदय है, तंजीम शाकिब है, इसके अलावा यहाँ पे नौसम अहमद है, हसन महमूद है। हसन महमूद हो सकता है आज का मैच खेले। अब वो देखिए जो भी अपडेट आएगा वो सब मैं आपको टेलीग्राम पे दे ही दूंगा, डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, आप ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको अपडेट मिल जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि भाई आज के मैच में कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा और पावर प्ले में और डेथ में कौन कराने वाला है, ये भी एक बहुत बड़ा मैटर करता है। अगर पाकिस्तान की तरफ से मैं बात करूं तो इनकी तीन जुगल बनती है, वो पूरे बॉलिंग कराएगी कराएगी। अफरीदी, राउफ, असीम ये तीस ओवर करा देंगे। बाकी के जो बीस बचेंगे उसमें से दस शादाब मुझे लग रहा है करा देगा और बाकी जो बचेंगे पांच पांच ओवर वो टीम पे डिपेंड करेगा किसको बॉलिंग देती है कप्तान साहब। डेथ में आएंगे शहनशाह अफरीदी और हारिस रऊफ। बांग्लादेश की तरफ से मुस्तफिजुर, शाकिब और शोरीफुल इस्लाम ये तीस ओवर। तस्कीन अहमद मुझे लग रहा है तीन चार ओवर का स्पेल डाल सकते हैं क्योंकि मेहदी हसन और मेहदी हसन मिराज भी अच्छी खासी बॉलिंग करा सकते हैं। डेथ में आएंगे मुस्तफिजुर और शोरीफुल इस्लाम।
अब गाइस मैं आपको आज के मैच की फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूं, बट एक चीज क्लियर कर दूं, इस वाली टीम में अगर कुछ भी चेंज होता है तो फाइनल अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। कैसे ज्वाइन करना है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment में लिंक दिखेगा Sure Expert Support के नाम से, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। टॉस के टाइम पर एक बार वहां पे जरूर एक्टिव रहना, क्योंकि एक भी प्लेयर का चेंज हुआ तो आपकी रैंक इधर से उधर हो जाएगी, इसलिए जरूर ज्वाइन करना। दूसरा, अपना हाई इन्वेस्टमेंट आपको My11Circle ऐप पे रखना है, क्योंकि गाइज यहाँ पे आप देखिए, आपको दिखाता हूँ गाइज, मेगा में एक, एक मेगा ज्वाइन करोगे तो दूसरी मेगा फ्री मिल रही है, जो आज के मैच के लिए ऑफर है। तो जल्दी से फायदा उठा लेना। डिस्क्रिप्शन और comment में ऊपर ही ऊपर लिंक है, वहां से जाके My11Circle ऐप पे क्या टीम बनाई है ध्यान से देख लो। विकेट कीपर में मोहम्मद रिजवान को रखना ही पड़ेगा। बैटिंग सेक्शन से बाबर आजम, असद, अब्दुल्ला शफीक और महमूदुल्लाह को रखा है। वैसे इमाम उल हक बहुत अच्छी चॉइस है गाइस आज के मैच के लिए। जो मैंने आपको वीडियो में बताया था ना प्लेयर्स का सिलेक्शन, उसके अकॉर्डिंग करना आपके लिए बेटर होगा। ऑलराउंडर में शाकिब, मेहदी हसन मिराज और मेहदी हसन, ये तो रखना ही था। और यहाँ पे रखा है शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ और मोहम्मद वसीम, तीनों फास्ट बॉलर। और यहाँ पे शोरीफुल इस्लाम। अब आप क्या-क्या चेंज करोगे बता देता हूँ। एक तो इमाम उल हक बहुत बढ़िया चॉइस है, रख सकते हो। मेहदी हसन की जगह शादाब खान को लेके आ सकते हो, जो आपको बैटिंग और बॉलिंग करके देगा। ये दो चॉइस है, शादाब खान और इमाम उल हक। अब मैं इनको कैसे रखूंगा, कब रखूंगा, टॉस के बाद टेलीग्राम पे क्या अपडेट दूंगा, जो टेलीग्राम पर एक्टिव रहेगा उनको अपडेट मिल जाएगा। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए शाकिब, बाबर आजम और रिजवान, ये तीन बेटर चॉइस है। बाकी फाइनली आपको टॉस के बाद पता लग ही जाएगा टेलीग्राम, ठीक है। तो PAK vs BAN Cricket World Cup 2023 match detail preview guys यहीं खत्म होता है। आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है, आज के मैच में कौन सा player man of the match रहेगा? आंसर आप comment सेक्शन में दे देना। आंसर देते समय लिखना है PAK vs BAN, उसके बाद जो आंसर है वो दे देना। बट वीडियो पे लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करके रखना। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था, और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाइए, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना, ठीक है भाइयों, नमस्कार।